फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कच्चे हरे मटर का नाश्ता, जिसे बनाना बहुत आसान है और झटपट बनकर तैयार हो जाता है और ये खाने में बहुत ही चटपटा और टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, ये बाहर से एकदम खस्ता और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। फ्रेंड्स, ये समोसा कचौड़ी से भी टेस्टी लगते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल SeemaMeena ki rasoi में। चलिए फिर recipe बनाना शुरू करते हैं। तो matar ka nashta बनाने के लिए मैंने लिया है 300 ग्राम ताज़ी हरी मटर, जिनको मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसको एक मिक्सी जार में डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे 6-7 लहसुन की कलियां। अब इसमें डाल देंगे 3 हरी मिर्च और 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा, साथ ही बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया ज़रूर से डालना, इससे नाश्ते में टेस्ट अच्छा आता है। अब इसे कवर करके पीस लेंगे। इसका पेस्ट नहीं बनाना है, बस इस तरह का दरदरा ही रखना है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। अब मिक्सिंग बाउल में हम ले रहे हैं 1 कटोरी गेहूं का आटा। अब इसमें दरदरा किया हुआ मटर डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे 2 बारीक कटा हुआ प्याज, साथ ही आधी कटोरी चावल का आटा। इससे नाश्ता हमारा क्रिस्पी बनेगा। इसकी जगह आप सूजी का भी यूज कर सकते हो। इसमें डाल देंगे क्रश की हुई अजवाइन। अजवाइन आप ज़रूर से डालना, क्योंकि मटर गैस करता है। अजवाइन की जगह हींग भी ले सकते हो। साथ ही डाल देंगे 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। इससे नाश्ते में कलर अच्छा आएगा। आधी छोटी चम्मच जीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और हाथ से सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। इसका हमें बैटर नहीं बनाना है, इसका बस सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। मैंने इस तरह का डो लगा लिया है। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डालकर 2 मिनट हाथ से अच्छे से मसल लेंगे। अब हमारा आटा तैयार है नाश्ता बनाने के लिए। अब हम हथेली पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और थोड़ा सा आटा लेंगे और एक बॉल बना लेंगे। चाहे तो आप सिलेंडर शेप में बनाए, जैसा आपको पसंद हो। मैं इसे tikki का शेप दे रही हूँ। तो पहले बॉल बना लेंगे, उसके बाद हथेली के बीच में रखकर इसे चपटा कर लेंगे। इस तरह से tikki का शेप दे देंगे। इसी तरह हम सारी tikki बनाकर तैयार कर लेंगे। और इनको फ्राई करने के लिए पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल गर्म हो गया है। इसमें हम एक एक करके tikki डाल देंगे।
और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और ऊपर से खस्ता नहीं बनेंगे। तो गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है। सभी टिक्की को हम पलट लेंगे और सभी टिक्की को अलटते पलटते हुए हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और देखिए इनको फ्राई करते हुए पाँच सात मिनट का समय लगा है। इनका कलर हल्का ब्राउन हो गया है और ये थोड़े फूल भी गए हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। और देखिए ये गेहूं के आटे से बने हैं तो बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं है और एकदम खस्ता करारे बने हैं। न भरने का झंझट, न फटने का टेंशन, बहुत आसान है इसे बनाना। इसी तरह हम सारी टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, recipe अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। दूसरा बैच भी मैंने फ्राई कर लिया है, इससे भी हम इसी प्लेट में निकाल लेंगे। इस कड़ाके की ठंड में इसमें गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करें या केचप के साथ। यह कच्चे मटर और गेहूं के आटे से बना है, साथ में थोड़ी सी हरी मिर्ची फ्राई कर ली है। फ्रेंड्स, आज की मेरी गेहूं के आटे और ताज़ी हरी मटर की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना आपको मेरी recipe कैसी लगती है। तो चलिए अब हम इनको तोड़कर दिखाते हैं बाहर से कितनी क्रिस्पी बने हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो फ्रेंड्स, इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। एक और ऐसी ही नई recipe के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।